वर्ल्ड कप के पहले ही दिन टीम इंडिया को लगा बड़ा झटका। शुभमन गिल हुए टीम से बाहर, प्लेइंग इलेवन को लेकर खड़ा हुआ संकट। टीम इंडिया के लिए सिरदर्द बने मोहम्मद शमी, सूर्य कुमार श्रेयस अय्यर और अश्विन को लेकर भी कंफ्यूजन। 8 अक्टूबर से भारतीय टीम विश्व कप में अपने सफ़र का आगाज़ करने जा रही है, लेकिन उससे पहले ही टीम इंडिया को एक बुरी खबर से दो चार होना पड़ा। टीम के प्रमुख बल्लेबाज शुभमन गिल डेंगू के चलते बीमार हो गए हैं। गुरुवार को हुई जाँच में वह पॉजिटिव पाए गए। माना जा रहा है कि ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ चेन्नई में होने वाले पहले मैच में शुभमन गिल का खेल पाना मुश्किल है। शुभमन गिल की भरपाई कैसे की जाए? अब ऐसे में टीम इंडिया के सामने भयंकर मुसीबत खड़ी हो गई है। शुभमन गिल इस समय शानदार फॉर्म से गुजर रहे हैं। उन्होंने इस साल 20 वनडे मैचों में 1230 रन बनाए हैं, जिसमें उनके नाम पाँच शतक और पाँच अर्धशतक हैं। उनका बीमार हो जाना टीम इंडिया के लिए बड़ा झटका माना जा रहा है। शुभमन गिल के अलावा प्लेइंग इलेवन को लेकर भी टीम मैनेजमेंट के सामने बड़ी चुनौती है। खासतौर पर मोहम्मद शमी, सूर्यकुमार यादव, श्रेयस अय्यर और शार्दुल ठाकुर में से किसे टीम में रखा जाए और किसे बाहर बैठाया जाए, इसको लेकर काफ़ी कन्फ्यूज़न है। ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ भारत की संभावित टीम में कप्तान रोहित शर्मा, विराट कोहली, के राहुल, शुभमन गिल, ईशान किशन, जसप्रीत बुमराह, मोहम्मद सिराज, रविंद्र जडेजा और कुलदीप यादव जैसे खिलाड़ियों के नाम तय हैं। अगर शुभमन गिल नहीं खेलते हैं तो सूर्य कुमार और श्रेयस अय्यर दोनों को मौका मिल सकता है, लेकिन अगर गिल मैच डे तक फिर होते हैं तो फिर सूर्य कुमार और श्रेयस अय्यर में से किसी एक को चुनना पड़ेगा, जो बेहद कंफ्यूजिंग वाला काम है, क्योंकि दोनों ही खिलाड़ी इस समय शानदार फॉर्म में हैं। दूसरी तरफ मोहम्मद शमी टीम मैनेजमेंट के लिए सिरदर्द बने हुए हैं। चेन्नई की पिच पर मैनेजमेंट चाहेगा कि आर अश्विन को टीम में जगह दी जाए, लेकिन हाल ही में मोहम्मद शमी ने जिस तरह की गेंदबाजी की है, उस लिहाज से उन्हें टीम उन्हें टीम से बाहर रखना उनके साथ अन्याय करने जैसा होगा। आपके हिसाब से प्लेइंग इलेवन कैसी होनी चाहिए, किस खिलाड़ी को खिलाना चाहिए और किसे बाहर बैठाना चाहिए, हमें कमेंट करके ज़रूर बताएँ।